आज स्सामलेकूम बिल्टा आज हमने अपना टॉपिक पढ़ना था पार्ट्स ऑफ ब्लांट के बारे में इसके हमने कुछ पार्ट्स पढ़े थे रूट्स टैम लीव एंड फ्लावर्स इन तमाम पार्ट्स के बारे में पढ़ेंगे ठीक है रूट्स आपको पता है रूट्स रूट्स ऑफ दा प्लांट और अंडर दा ग्राउंड रूट्स जड़े जो होती है वो जमीन के नीचे पाई जाती है the main function of the roots is to absorb water and nutrients from the soil इसका main function जो होता है वो water को absorb करना होता है और nutrients को absorb करना होता है ठीक है इसका main function क्या होता है water को absorb करना यानिकि उसको judge करना और मट्टी के अंदर से nutrients और soils को absorb करना next step है stem stem इसका stem कहते है तने को और जो बारी एक सी लकड़ी होती है बारीक सी लकड़ी होती है चोटे से पोदे के नीचे उसको कहते है stem carries water and nutrients to different part of the plant stem का का काम होता है root से water को absorb करना और plant के दूसरे हिसों तक पहुंचाना क्या काम होता है root से absorb करना और plant के दूसरे हिसों तक पहुंचाना stem sport the upper part of the plant और stem का का काम होता है उसके upper part को उपर वाले हिसे को यानि कि इस तमाम हिसे को क्या करना sport करना उसको मजबूती देना next set leave green leaves make food for the plant leaves का का काम होता है plant के लिए खुराग तियार करना leaves green color के होते हैं और इनके अंदर एक माया होते हैं क्रोलो फिल ठीक है उसका काम क्या होता है पोदे के लिए खुराग तियार करना they make food in the presence of sunlight air and water they are known as food factory of the plant पोदे sunlight को absorb करते हैं air को absorb करते हैं water को absorb करते हैं जिसे हम क्या कहते है food factory और इसकी वज़ा से इसे हम कहते है food factory of plant क्योंकि ये खुराग तियार करता है पोदों के लिए next आपके पास है flower flower are the most beautiful part of the plant pool सबसे अच्छा हिस्सा होता है सबसे खुबसूरत हिस्सा होता है पोदे का they are different shape of size इसके different shape होते है different size होते है some flowers है sweet smell और इनकी smell जो होती है वो क्या होती है बहुत ज़्यादा sweet होती है बहुत ज़्यादा प्यारी होती है last time भी मैंने ये topics करवाय थे मैं दुबारा repeat करें इन topics को ठीक है क्योंकि इनका जो question था ठीक है इनका जो question था रह गिया था वो हमने home fuck मैंने वह वाला home fuck पर question देना था तो मैं आज दूंगी वह वाला question इसलिए मैंने दुबारा से repeat करवाया है home fuck इसका एक ही question है अपनी exercise पर आओ exercise पर question number two दिया हुआ है which one function of these part of the plant stem, leaf, root, flower इनका एक-एक function आपने लिखना है ठीक है इस में से यह जो जितने आपको topic दिया है में इन topic में से एक-एक function लिखोगे और यह यही आपका home work है home work आप सब का साफ सुथरा neat and clean होना चाहिए ठीक है और अपना home work से चड़े वाले दिन आप सब submit भी कर रहा हूँ अल्ला हाफिस